हेलो दोस्तों नमस्काल आप सभी का स्वागत है टार्गेट क्लास इस हरी सब में इस वीडियो में फिजिकल आज को इस उन से रिलेटेड कुछ इस मोस्ट इंपोर्टेंट टॉप वन हन्रेड टॉइंटी फाइफ डिसकस करेंगे जो कि आज का प्रैक्टिस सेट आप सभी के लिए रहने वाला बहुत इंपोर्टेंट क्वेशन का समावेस किया गया है जिसके क्वेशन आपके एक्जाम में पूछे जा सकते हैं इसलिए आप सभी लोग अपनी रफ़कों पर निकाल लीजिए गाए हमार सीट है तो उसको निकाल लीजिए गाए उस पर इन सभी क्वेशन को देखिए गा और अपना रिवीजन टेस्ट कीजिए गा कि कितने क्वेशन एक्जैक्टली आपके 125 में से सही होते हैं और जो भी इस्ट दिवात करते हैं आज के फस्ट कोईशन की फस्ट कोईशन दिया हुआ है आपके स्क्रीन पर अंतरवर्तिय जो है को सिकाय कहां पाई जाती है जिसका आंसर आप सभी को अटेम्ट करना है सही आंसर से उतर रिलेट कीजिएगा क्योंकि आपकी स्कोरिंग आपको मेरिट में उपर नीचे से उपर की ओर ले जाएगी तो राइट आंसर यहां पर सभी लोगों कहाना सुरू हो चुका है सही आंसर हो जाएगा व्रक मूतनली मूत्रासा या फिर डी आप्सन उप्रोक्त सभी बात की गई है अंतरवर्तिय को सिकाय यह कहां पाई जाती है उप्रोक् सान इग्जाक्ट इस कवेश्चन का राइट आंसर होगा रोत लगत होसा है dr 들 li phosyn को सक क्यों को पकला को कहते हैं है घहनाकार उपकला को सिकाएं जो होती है उनको बोला जाता है सेकेंड का इग्जैक्ट राइट आंसर आप लोगों का आ जाएगा यहां पर कौन सा आप्शन सही होता है कोईशन नमबर सेकेंड में जो उत्तर आप लोगों ने अटैंट किया स्रंगी इस्तरीय सलकी उपकला से रिलेट करेगा एए आफ्शन सही आंसर है नेक्स्ट इस्तरीय सलकी उपकला जो है उतक का उधारन आपको बताना है इसका जो एक्जामपल होगा वह क्या होगा मूत्र नलिया होगा डिम्ब वाहिनी होगा पाचन तन्त या फिर डिया उप्सन है त्वचा बोलियेगा इग्जैक्ट आंसर होना चाहिए बिलकुल आप तैजारी कांटीन्यूटी के साथ में करते रहिएगा योगि उत्राखंड में भी आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी जो भी इस्टोट उत्राखंड से बिलॉंग करते हैं वो सभी लोग प्रप्रेशन करते रहें और बिहार के इस्टोट जितने भी हैं वो सभी अपनी कांटीन्यूटी के साथ में मेंनत करें योगि आप जितना ज्यादा मेहनत कर सकते हैं मेहनत कर लीजागा एक कांटीन्यूटी बनाईएगा देखिए पढ़ाई जो होता है उसको टाइम अगर आप देंगे तो पढ़ाई आपके दिमाग में रहेगा अगर पढ़ाई को इस टाइम नहीं देंगे एक्जांपल की अगर यहां पर बात कर लेते हैं तो डी आफ़सन जो आपकी स्क्रीन पर रहा है सक्किन यानि कि तुचा से रिलेट करता है डी उत्तर राईट आंसर है नेक्स्ट कोईशन पर मूब करते हैं question दिया हुए और श्रंगी स्तरीय सल्की उपकला कहां पाई जाती यह कहां पाई जाती कौर्णिया में पाई जाती है स्वर रचु में पाई जाती है ग्रास नली जाго इन सभी ने पाई जाती आ है बताईन न्वर प्का आंसर होगा यह कौनą से confident क्रेंगा कौन सा उत्तर इसका सही आंसर होगा राइट आंसर आपको बताना है कि राइट आंसर यहाँ पर question number 4 का कौन सा हो जाएगा D option सभी लोगों को ने आटम डी किया है तो D उत्तर इसका सही आंसर हो जाता है next question पर move करते है next question है इस्तरित इस्तंभाकार उपकला उत्तक है यहाँ कहां पाये जाता है ग्रसनी में पाये जाता है epiglottis जो होता है उसमें पाये जाता है गुदी यह म्यूकोजा में पाये जाता है या फिर इसमें भी डियापतर आप लोग का हो जाएगा बोलिए question number 5 right answer तभी लोगा time करेंगे कि सही उत्तर यहाँ पे हो जाता है ग्रसनी epiglottis गुदी यह म्यूकोजा या फिर डि आफ्सन तो डि उत्तर इसमें सही उत्तर हो जाएगा right answer होगा next question पर move करते है next question दिया हुए सरीर में गैस वा तरल पदार्थों का आवागमन किस उत्तक द्वारा होता है इसमें जो आवागमन होता है यहाँ कौन से उत्तक के द्वारा होता है रोमक उपकला उत्तक के द्वारा होता है ग्रंधिल उपकला उत्तक इस्तरित इस्तंभाकार उपकला या फिर सल्की उपकला question number 6 में आप लोग answer attempt कीजिएगर right answer कौन सा होगा D option सलकी उपकला से relate करता है D उत्तर आप लोगों का बिल्कुल correct answer हो जाता है सही answer है next question पर move करेंगे next question दिया हुआ है 7th number का गहना का उपकला उतक कहां पाए जाते हैं स्वसन नलिकाएं जो होती ही उसमें पाए जाते हैं लार्ग गंतियों में पाए जाते हैं पाचन गंतियों में पाए जाते हैं या फिर D option इन सभी में पाए जाते हैं questions का label आपको यहां पर जो मिलेगा थोड़ा सा up होगा इन questions को अच्छे से ध्यान से देख के answer अपना attempt कीजिएगा योगि answer आपका तभी सही होगा जब आप पहले से कुछ ना कुछ पढ़ रखे होंगे D option से relate करेगा D उत्तर इसका सही answer है next question पर move कर रहे है next question है घना कार उतक जो है इसका कार्य बताईए अगा आप लोग पढ़ चुके होंगे उससे लगता होगा बहुत आसान लेकिन जो अंदर यह questions आपके बने हुए papers में set किये गया है इनका label आप है रच्छा स्रामण भरन या फिर सभी इन सभी से relate करता है next question पर move करते है इस्तंभा कार उतक शरीर में कहां पाये जाते हैं ये कहां पर पाये जाते हैं 9th में बताना है इस्तंभा कार यहाँ पर D option से relate कर जाएगा क्या बिल्कुल आप लोग को का उत्तर बिल्कुल सही आ रहे है D उत्तर right answer है next question पर move करते है इस्तंभा कार उतक का कार कौन सा जो इस्तंभा कार उतक है इसका कार आवसोसर है स्रावर्ण है दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं इस्तंभाकार उपकला उतक बताईजिएगा राइट आंसर से उत्तर रिलेट कीजिएगा यहाँ पर आवसोसर्ड श्रावर्ड सी आपसन दोनों या फिर डी आपसन कोई भी आंसर राइट नहीं होगा सशी नहीं होगा क्योंचन नमबर टेनथ है आपके स्क्रीन पर सी आपसन यहाँ पर होजागा अवसोसर्ड और स्रावर्ड सी का राइट आंसर हो जाता है नेक्स्ट कोईशन है निम्ड में से किसे ओवर ट्रेनिंग कहा जाता है किसको इसमें से ओवर ट्रेनिंग कहते है न्यून भार जो होता है उसको कहा जाता है सामान भार जो होता है उसको कहते है क्रेश्ट भार जो होता है उसको बोलते है या फिर अधिभार को बोलते है बोलिए D option इसमें relate करेगा क्या किसे over training कहा जाता तो इसमें जो अधिभार होता है उसको over training कहा जाता है next question पर move करते हैं अधिभार का जो लच्छन है या क्या है जो अधिभार है उसका जो लच्छन है वह क्या होगा अनकूलन की इस्थिती होगा अधिभार का लच्छन कौसल ग्रहनता होगा गामक योगिता में ब्रध्योगी या फिर चीड़ा पन D option आपका हो जाएगा क्या अधिभार के लच्छन की बात की जा रही है अनकूलन की इस्थिती यहाँ पे गरत आंसर होगा राइट आंसर जो हो जाएगा चीड़ चीड़ा पन हो जाएगा D option इसका राइट आंसर हो जाता है D उत्तर सही आंसर है next question पर move करेंगे next question है अधिभार की इस्थिती में प्रसिच्छक को क्या करना चाहिए जो अधिभार की इस्थिती है उसमें जो प्रसिचक है उसको क्या करना चाहिए भार को बढ़ाना चाहिए अधिभार के कारों की खोज करना चाहिए प्रसिचन जारी रखना या फिट D-Option आप लोग के स्क्रीन पर है इन में से कोई नहीं बहुत important person है इसके पहले अगर आपन अगर नहीं देखें तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाईएगा वहाँ से आप उन सभी वीडियो को देख सकते हैं 125-100 questions की PDF वहाँ पे आपको answer सही provide की गईए उन सभी questions के वीडियो को अच्छी तरीके से repeat कीजिएगा लेबल बहुत अच्छा है questions का इस question में answer हो जाएगा D option नहीं होगा अधिभार के कारणों की जो खोज है C option भी गलत हो जाता है B उत्तर correct answer है नेक्स्ट question पर move करेंगे नेक्स्ट question है अधिभार का सकारात्मक प्रभाव होता है जो अधिभार दिया हुआ है इसका सकारात्मक प्रभाव आपको बताना है क्या होता है ठकान होता है च्छति पूर्ति होता है घबराहट होता है या फिर अनकूलन होता है बोलिए 14th में आप लोगों का answer बिल्कुल कि इन questions को अब ध्यान से देखिए यहां से आपका जो लेबल है थोड़ा सा और अप है क्या होगा अनकूलन से रिलेज कर जाता है डी आफसन इसमें सही answer सकारात्मक की बात की गई है नेक्स्ट कोईशन पर मूब करते है नेक्स्ट कोईशन है थे अधिभार का लख्छण नेक्सट कौन से में सहीं इसमें आप बताई हैकर जो अधिभार है इसका जो लत्षण होगा जो इसमें से कौन सहां थोगा स्वासन दर्ए कुंग नीवित रूप उकेल में रूचिखाम निकासि जाफिट डिया प्रसिजखक की आलोचना को बूलिए क्या आलोचना हो जाएक प्रसिजखक की या सुसंदर्ख की नियुमत रूप खेल में रूचिया कॉसल शिछन में विकास सफ़ी आंसर आप लोग अटेमट कीजिए अपना अंसर आप कीजिए गां एक रफ कॉपी आप लोग बना कर रहे हैं अगर आप प्रिप्रेशन से रिलेटेट कर रहे हैं तो एक रफ कॉपी बनाइए डेली मौक टेस्ट लगाईएगा और इसको चेकाउट करते चलिएगा कि आपके कितने कोईशन्स डेली कडेली सही हो रहे हैं क्योंकि इससे आप खुद से लगेगा कि आप कहीं न कहीं कुछ न कुछ पढ़ाई अवस्स कर रहे हैं डी आपसन यहां पर सही आंसर हो जागा प्रसिच्छा की आलोचना से रिलेट करता है डी उत्तर इसका राइट आंसर है बिल्कुल सही उत्तर है नेक्स्ट कोईशन आपके स्क्रीन पर दिया हुआ है प्रसिच्छन की प्रसिच्छन आइटन को किस अवध में रखा जाता है इसको कौन सी अवध में रखा जाता है बिल्डप प्रतियोगिता जो होती है उस अवध में रखा जाता है तैयारी काल में रखा जाता है संकर्मार काल या फिर प्रतियोगिता के दोरान देखिए बहुत important question है यहाँ पर build up प्रतियोगिता आप में से बहुत से लोग attempt किये हैं और यह answer भी कुछ books में दिया हुआ है लेकिन जो exact answer आयोग का हो जाता और सही answer हो जाता प्रतियोगिता के दोरान यहाँ पर हो जाएगा सही answer D उतर है नेक्स्ट वोशन पर move करते हैं एक खिलारी का खेल प्रतियोगिता में निम्न इस्तर प्रदर्शन का कारान होता है इसका निम्न प्रदर्शन इस्तर के अगर कारान की बात करने तो क्या होगा रूची होगा अभी प्रेरिणा होगा कौसल का सामान इस तरह या फिर डी आपसन चिलता पीडियो पसंदा आप तुरंद वीडियो को लाइक कर दिजिएगा चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रस कर दिए क्योंकि प्रैक्टिस सेट में आप सभ प्रोइड किया गए हैं सेलेक्ट करके आप लोग के लिये डी ऑपसन इसमें सई आंसर हो जाता है चिन्ता हो जाता इसका correct answer next question पर move करते हैं next question है किस सिद्धान्त के अनुसार जब एक प्रकार का प्रसिचर सुधार केवल एक कारक होता है भार की जटिलता भार की सरलता भार की विशिष्टा या फिर भार की व्यक्तिकता केवल एक practice set आप लोगों तक पहुंचाने के लिए कम से कम 6 घंटे का समय लगता है केवल टाइप करने में उसके बाद क्योंकि टाइप करने में टाइम लगता है और questions select करने में उससे ज़्यादा टाइम लगता है उसके बाद उन questions के answers भी feed किया जाते है और label भी check out किया जाता है कि हाँ क्या TGT आपका जो exam की preparation कर रहे है उसी के according है कैसा label है tough label है moderate है easy to moderate तिया गया है इसलिए आप लोग daily मेहनत कीजिएगा तयारी कीजिएगा आपको जो questions का label यहां से मिलेगा वो exam के according ही मिलेगा अभी तक जितने भी exams होए physical education related किसी भी state में आपको जो label मिला था उसी के according आपके question papers भी आपको मिले हैं question पूछने का तरीका भी आपको मिला है तो हो सकता है आपकी तैयारी का जो इस समय प्राणूप चला जा रहा आगे आने वाले exams में उसमें आपको और भी benefit मिले इसलिए continuity बनाया रखिएगा मेहनत करिएगा आप सभी के marks अवसिंक्रीज होंगे भार की बिसिष्टता से relate करता है C option right answer next question पर move करते हैं next question दिया हुए निरंतर भार के सिधान्त के अंतरगत किन कारकों पर ध्यान दिया जाना चाहिए कौन से कारक हैं जिन पर ध्यान दिया जाना चाहिए खिलारी की रुच पर ध्यान दिया जाना चाहिए खिलारी की गामक योगिता पर ध्यान दिया जाना चाहिए अधिभार की इस्तिती जाफिट D option है उपरोप्त सभी बताईए बहुत important question है revision test भी group में आप लोग को provide किया जाता है कुछ लोगों के सोच होती है कि revision test है इसको तो हम कर चुके हैं लेकिन आप लोग उनको repeat अवस किजाएगा क्या आपको yoga दिवस किस दिन मनाय जाता है अगर exam में पूछा जाए तो क्या आप answer उसको टिक नहीं करेंगे योगी आपको आता है तो आप उसको तुरंट टिक लगाएंगे इसलिए आते हुए questions को भी आपको repeat करना है D option यहाँ पे सही answer होता है उप्रोब तो सभी से relate कर जाता है D option right answer next question पर move करेंगे next question दिया वाइ न्यून भार की इस्थिती में खिलारी पर प्रभाव पड़ता है तो न्यून भार है इसकी इस्थिती में जो खिलारी पर प्रभाव पड़ता है या किस पर प्रभाव पड़ेगा अनुकूलन में कमी पर प्रभाव पड़ता है दच्छता प्राप्ती में कमी पर प्रभाव पड़ता है प्रदर्सन चमता में कमी पर प्रभाव पड़ता है या फिर आपका D option दिया हुआ है उपरोग तो सभी बताईए का इसका राइट आंसर क्या होगा question number 20 D option उपरोग तो सभी से रिलेट करेगा नेक्स्ट कोईशन पर मूब करते है फाटलेक प्रसिच्छान को किसने प्रचलिट किया जो फाटलेक प्रसिच्छान है इसको निम्न में से किसने प्रचलिट किया फैडरिक यान जो है इन्होंने प्रचलिट किया गॉष्टा होलमन ने प्रचलिट किया नेक्स्ट कोईशन पे मूब करते हैं निम्र में से कौन सी प्रसिच्छन बिद को speed play के नाम से जाना जाता है इस में से कौन सी प्रसिच्छन बिद को speed play के नाम से जानते हैं प्लायोमाट्रिक प्रसिच्छन, circuit training, bar procedure या फिडी आप से ने fartlek procedure राइट आंसर क्या हो सकता है सभी लोग अपना आंसर अटेम्ट कीजिएगा अगर प्लाइमाट्रिक प्रसिचन आपने अटेम्ट किया तो उत्तर हो जाएगा गलत राइट आंसर जो उत्तर रिलेट करता है फार्टलेक प्रसिचन से रिलेट कर जाता है डी आउप्शन राइ ये साई आंसर देखते हैं 23 नंबर में आप लोगों का क्या होता है इसका राइट आंसर हो जाता है सही उतर होता है प्रतिपादन किस ने किया इसका जो प्रतिपादन किया यह किस ने किया दबाओ प्रतिच्छान विधि गोष्टा-हॉलमर ने किया विंटर बोटम फ्रेड विल्ट या फिर माइकल जान 24 राइट आंसर आप लोगों का यहाँ पर 24 का किस option से रिलेट करेगा कौन सा उत्तर साई आंसर हो जागा बी option यहाँ पर winter bottom से रिलेट करेगा बी उत्तर इसका राइट आंसर हो का नेक्स्ट कोईशन है निम में से दबाव प्रसिचन विध का एक्जामपल आपको बताना है इसका एक्जामपल क्या है medicine ball ब्यायाम है इसका एक्जामपल लंबी दूरी दोड है subtle run है या फिर sit up है 25 में आप लोगों का answer यहाँ पे आपके चार नंबर confirm करेगा UPTGT में 25 का right answer इसमें किस option से रिलेट करेगा कौन सा उत्तर सही answer होगा medicine ball ब्यायाम से रिलेट कर जाएगा इस option इसका correct answer हो जाएगा right answer होता है next question पर move करते है next question है किस खेल में सर्व प्रथम दबाव प्रसिच्छा विदी का प्रियोग किया गया था इसमें कौन सा यहाँ पे option है जिसमें इसका प्रियोग किया गया tennis hockey football तेरा की 26 बताईए 26 नंबर फुटबाल से रिलेट कर जाएगा C option आप लोगों का right answer है next question पर move करते है circuit training का उदेश किसमें विकास करना है जो circuit training है इसका उदेश जो है यह किसमें विकास करने से रिलेट करेगा लचीलापन सक्ति समन्नवय योगिता या फिर छतिपोर्ति 27 27 का बहुत important C option से रिलेट करेगा सक्ति सका सही आंतर होगा निरंतर प्रसिछान बिधिका जो प्रतिपादन किया यह किसमें किया निरंतर प्रसिछान बिधिका प्रतिपादन डाक्टर अरनेस्ट वेन ओकेन ने किया मॉर्गन ने किया डैनियल कोमेन या फिर स्टीव डेविस 28 नंबर प्रसिल में आप लोगों का सही आंसर जो हो जाता है राइट आंसर से रिलेट करना चाहिए और सही उत्तर जो हो जाएगा आपका यहां पर ए आप्सन से रिलेट करेगा डाक्टर अरनेस्ट वेन ओकेन से रिलेट करता है ए उत्तर इसमें राइट आंसर होता है सही आंसर होता है निरंतर प्रसिच्छन बिधी तो यह सहन सीलता जो होता है इसके बिकास में सहायक होता है next question पर move करेंगे 30 नमबर का question है निम्न में से निरंतर प्रसिच्छन बिधी जो है इसका रूप आपको बताना है क्या होगा 400 मीटर दौर से रिलेट करेगा उची कूठ से रिलेट करेग किस option का आप लोग राइट आंसर अटेंट करेंगे 400 मीटर दौड हो जाता है क्या उची कूद हो जाए क्रॉस कंट्री या फिर मेडिसिन बॉल थ्रो तीस नंबर सी आपसर हो जाएगा क्रॉस कंट्री से रिलेट करता है नेक्स्ट वोईशन पर मूब करने है कौन से प्रतियोगिता प्रकार में बिजेता टीम से हारी भी टीम में जो है उप बिजेता बनेने के लिए आपस में खेलती है इसमें कौन से सांत्वना टाइप वन बैगनौल वाइल्ड या फिर राउंड राविन या फिर डी आफ्ट ने चुनावती थर्डी वस्ट इग्जेक्ट आंसर आप लोग का हो जाता है यहाँ पर राइट आंसर बैगनौल वाइल्ड से रिलेट करता है भी उत्तर इसमें करेक्ट आंसर होता है नेक्स्ट क्वेशन पर मूब करते हैं 25 टीमों की एकल लीग प्रान ली यूपी टीजी टी में इस चै 300 एन मैच से रिलेट कर देगा 300 इसका करेक्ट आंसर है और वरतमान समय में ACN गेम्स चलने हैं आप लोग के एक्जाम जब होंगे उस टाइम पर क्वेशन से भी मिलेंगे आपको वो प्रवाइट कर दिया जाएंगे प्वेशन 33 है निम्न मैसे लीग प्रतियोगता का लाभ जो है कौन सा इसमें आपको बताना है अधिक ब्या होता है अंतिम चरण में मैच रोमांचक होते हैं खिलाडी को सीडिंग देते हैं या फिर टीमों को खेलने के ज़्यादा उसर क्वेशन नंबर है आपका 33 आंसर आप लोगों का सही आना चाहिए और राइट आंसर आप लोग अटेम्ट कीजिएगा सही आंसर कौन सा होगा दी आउसरेट टीमों को खेलने के ज़्यादा उसर से रिलेट करेगा डी उतर जिसका राइट आंसर हो जाएगा डबल लीग में एक टीम अन्य किसी टीम से कितनी बार मैच खेलती है ये आप लोग को अटेम्ट करना है एक बार खेलती है दो बार खेलती है एक बार भी नहीं या फिर डी आउसरे तीन बार भी नहीं बोलिए चौतिस नंबर क्वेश्चन बहुत इंपोर्टेंट है सबी लोगों का आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही आना चाहिए और बिल्कुल करेक्ट आंसर आप लोग अटेम्ट कर रहे है तोकि तयारी आप लोग की बहुत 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 निचली बस इसी को कांटि इन्यूटी के साथ एक्जाम तक बनाया रखियागा आप सब भी लोगों के इंट्रीज होंगे मार्क्स और साथ में सेलेक्शन भी प्राप्त होगा वी आप्शन टू टाइम से रिलेट करता है दो बार इसका राइट आंसर हो जाएगा राइट आंसर से रिलेट करेगा ने 14, 15, 16 या फिर डी आपने 17 राउंड्स बोलिए यहां पर आंसर आप लोग का कौन से होगा और जो भी स्टूडेंट पेड ग्रूप जॉइन करना चाहते हैं 9621819209 पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं और इसी नंबर पर आप लोग पेमेंट कर सकते हैं फोन पर गूगल पर के माधियम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीन सौर्ट सेंड करके गुरूप से जोईन हो सकते हैं और बहुत बहुत बहुतिन तरीके से यूपे ट्रीजिटी उत्राखन एल्टी ग्रेट के लिए जो भी डेली कर डेली मॉक टेस्ट कुई जा फिर एक्जाम पैटर्न पर प् सबी लोग दोनों पेपर्स के लिए कॉंटेक्ट कर सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं प्रैक्टिस सेट आज भी आप लोग को बिहार के ग्रुप में दोनों प्रोवाइड किया जाएगा बहुत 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 बहुतिन रहेंगे विए का बैच ही पूरा अलग चल लाहा है आप बताना है आपको आंसर पहती जिसको जिस बैच में जुड़ना जुड़ सकते हैं किसी को कोई भी कन्फीजन हो आप लोग कॉंटेक्ट कर सकते हैं नय पुराने सभी स्टुडेंट बी आपसन 15 राउंड से रिलेट करेगा नेक्स्ट कोईशन पर मूब करते हैं निव में से कौन सा मूलभूत खेल प्रबंधन से संबंदित नहीं है कौन सा इससे रिलेट नहीं करता है देखिए का पृतियोगता लीग क्लब या फिटीमें जो होंगी इससे रिलेट नहीं क करता है लीग प्रतियोगता से रिलेट करता है चुनावती प्रतियोगता या फिर डबल नाकाउट प्रतियोगता बताई यह स्टेयर केस भी धी तो यह किस से संबंदित है यह लीक प्रतियोगिता से रिलेट करेगा नेक्स्ट कोईशन पर मूब करते हैं नेक्स्ट कोईशन दिया हुआ है अंतरसदनिय प्रतियोगिता का प्राथमिक उद्देश से है जो अंतरसदनिय प्रतियोगिता है इसका प्राथमिक उद्देश क्या है बिध्यार्थियों की जाच करना इंटर इस्कूल प्रतियोगिता में भाग लेना इंटर इस्कूल प्रतियोगिता कराना जा फिर बिध्याले टीम के चैन में सहायक question number 38 आपका answer आपके 4 marks से relate करेगा right answer आप लोग बताईएगा बहुत important है सही answer हो जाएगा विद्याले टीम के चैन में सहायक हो जाएगा इसका right answer next question पर move करते हैं खुली और बंद प्रतियोगता ये question exam में बहुत बार पूछा गया है practice set बे आपको दिया भी जा चुका है ये कौन सा होगा खुली और बंद प्रतियोगता कौन सा होता है extra mural होता है यहाँ पर बहुत important question next question पर move करेंगे intramural और extra mural दोनों ही सारीरिक सिच्छा के मुखी कारिक्रम है इन में से intramural आपको बताना है क्या होगा नाम से ही आपको पता चल ला है ये क्या है प्रतिस्तर प्रत इस परधात्मक खेल है मनरंजन खेल ने प्रतिस्तर परधात्मक खेल से रिलेट करेगा या फिर देश्ती ये खेल सही answer आपका अगर question के according देखें तो आपका right answer कौन सा हो जाएगा DB option next question इंटरमर्ल प्रतियोगता निम नमेर से किसके लिए आधार का कारी करती है किसके लिए आधार के कारी से रिलेट करती छात्र का मनरंजन से रिलेट करेगा कौसल भिकास से रिलेट करेगा पार्ठिक्रम का कारिक्रम जो होता उससे या फिर प्रतिपा की पहचांग से रिलेट करेगा तो सही उत्तर आप लोग का आ चुका है राइट आंसर से रिलेट करेगा D option यहाँ पे D उत्तर 41 का करेक्ट होता हो next है 42 नंबर का question और total आपके 125 questions आपको दिये जाएंगे जिसमें आप लोग scoring कीजिएगा कि 125 जो practice set है आपका इसमें से कितने questions आप लोग के सही होते हैं D option यहाँ पे सभी लोग attempt की होंगे राइट आंसर से रिलेट करता है next question पर move करता है next question है 43 सांत्वना प्रतियोगिता जो है दुटिये टाइप में सांत्वना चक्र की बिजेता टीम को प्रतियोगिता में कौन सा इस्थान मिलेगा बोलिए प्रत्थम दुटिये सांत्वना उप बिजेता या फिर D option सभी 43 यह हो जाता है यहाँ पर दुटिये से रिलेट करता है D option इसका सही आंसर होता है next question पर move करता है next question निम में आप लोग को बताना है कमेंट के माध्यम से आप लोग उत्तर बताईएगा कि यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा कौन सा होगा D option लिख लीजिएगा इन में से कोई नहीं next question ओलंपिक पैरा ओलंपिक अंदोलन जो है इसकी सुरुआत करने का स्रे बताईए और यह यह question सायद आपको प्रैक्टिस से जो आज कर दिया जा रहा उसमें दिया हुआ है A B C या फिर D option देख लेते हैं डी उत्तर से रिलेट करता है next question पर मूब करता है next question 47 ओलंपिक खिर कितने वर्स के अंतराल से आयोजित किया जाते हैं जो ओलंपिक्स हैं यह कितने वर्स का जो अंतराल होता है उसमें इनका आयोजन किया जाता है तीन चार पांच या फिर दो वर्स 47 बहुत जबरदस्त question आसान सप्रस ने बी आफ्सन हो जाएगा 4 years हो जाता है right answer next question है ओलंपिक सब्द जो ओलंपस से लिया गया है जो की नाम है नदी परवत दूइप या फिर राष्ट का नाम से समंधित है तो यह जो रिलेट कर जाता है बरवत से रिलेट करता है next question पर move करता है next question दिया हुआ है आधनिक ओलंपिक खेल का प्रथम आयोजन कब हुआ जो आधनिक ओलंपिक खेल है इनका प्रथम आयोजन हुआ था 1894 पैरिस में हुआ था 1896 एथेंस में हुआ था 1898 लंदन या फिर 1900 मास्को Question No.49 आधुनिक ओलंपिक खेल का प्रथम आयूजन बताईए 1896 एथेंस में इसका आयूजन हुआ था सकते प्राचीन ओलंपिक खेल में थांपिचयताओं को प्रदान किये जाते हैं तो इसमें जो प्रदान किया जाता था था क्या प्रदान करते थे नकाद राशाय जो हमती रोगां की जाती थैं सिक्केश्ट प्राइब के या फिस जैटून के पतोख Uh मुकुट होता था वहाँ प्रदान किया जाता था पचासवाँ क्वेस्चन है आप लोगों की स्क्रीन पर बहुत आसान राइट आंसर सभी लोग अटेम्ट करिए सही उत्तर कौन सा होगा यूपी टीजीटी के लिए जो भी स्टुट्ट डूना चाहते हैं तयारी अभी से सुरू कर दीजिएगा जो लोग तयारी नहीं कर रहे हैं बाकी बिहार के लिए भी आप लोग जोईन हो सकते हैं, दोनों पेपर्स को आप लोग प्रिप्पेर कर सकते हैं, राइट आंसर यहां पर बताईएगा, डी आप्शन हो जागा, जैतून के पत्तों के मुकट से बिलेट करता है, नेक्स्ट कोईशन है, ओलंपिक खेलो का आयो होता है, ओलंपियाड के किस वर्स में होना चाहिए, प्रथम दुती है, त्रती है, या फिर दी आप्शन भी आपकी स्क्रीन पर है, चतुर्थ वर्स, बताईए, यहां फिर प्रथम वर्स से लिलेट करेगा, नेक्स्ट कोईशन दिया हुआ है, ओलंपिक खेलों की अवद क कितनी होती, जो ओलंपिक खेल होते हैं, इनकी अवद कितनी होती, दस दिन होती है, 16 दिन होती है, 20 दिन होती है, या फिर दी आपस्ट दिया है, 24 दिन होती, राइट आंसर आपको कीजीए, जल्दी से इइग्जाटलि आप प्रतियोगिता को सामिल किया गया question exam में पूछा गया है यहाँ पे UPTGT का जो पुराना पेपर था 2011 के बाद का उसमें ये प्रस्न आया हुआ है सही answer आप सभी लोग comment करके बताईएगा सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा आप लोग को इसका answer बताना है next question पर move करते है Olympic खेल के उधाटन आउसन पर कौन से देश का दल March past में सबसे आगे रहता है तो इसमें कौन सा देश है जो सबसे आगे रहता है कौन सा हो जाएगा में जबान देश होगा alphabet अंसार हो जाएगा Greece हो जाएगा या फिर C option के बाद D option France यहां पर C उत्तर इसका सही आंसर हो Greece इसका correct answer हो जाएगा next question पर move करते है Olympic खेल में March past में सबसे अंतिम दल कौन सा होता है जो अंतिम दल होता है वहाँ कौन सा होगा ये तो मेजबान देश हो जाएगा बिल्कुल आंसर आप लोग का हो जाएगा सबसे आगे Greece हो जाएगा सबकी जो मेजबान देश होगा जो March past में होगा Olympic खेल में वो सबसे पीछे होगा next question पर move करते है table tennis को अन्य कौन से नाम से जाना जाता है जो table tennis से 56 नंबर प्रस्ट में इसको अन्य दूसरे कौन से नाम से जाना जाता है वेट लडोर नाम से जाना जाता है संटी पिंग पॉंग या फिर बूडो के नाम से जाना जाता है बहुत आसान सा question है पिंग पॉंग के नाम से जाना जाता है next question पर move करते है अंतर राश्टिय टेबल टेनिस फेडरेशन का गठन कप किया गया जो अंतर राश्टिय टेबल टेनिस फेडरेशन है इसका गठन कौन से सन में किया गया था कौन से सन में इसका गठन हुआ था आप लोग आंसर बताईएगा यहाँ पे 57 का किस आप्शन से रिलेट करेगा कौन सा आपसन इसका सही आंसर होगा बहुत इंपोर्टेंट कॉईस्चन है 57, 1920 से रिलेट कर जाएगा या फिर 1912, 1924 या फिर सतावन नंबर का 1926 सही आंसर हो जाएगा 1926 इसका करेक्ट आंसर होगा नेक्स वेशन पर मूब करते हैं लुषानी स्विजर लैंड से रिलेट करेगा नेक्स वेशन पर मूब करते हैं भारतिये टेबल टेनिस महा संग का गठन कप किया गया इसका जो गठन किया गया था कौन से संग में किया गया था 1926 में किया गया था 1938-1945 या फिर डी आप्षन है 1954 बोलिये 69 भारतिये टेबल टेनिस महा संग के गठन की अगर बात करें तो आपका आंसर यहां किस आप्षन से रिलेट करेगा कौन सा आप्षन सही होगा चार आप्षन है आप लोगो की स्क्रीन पर राइट आंसर आपको अटेंट करना है 69 नंबर 1938 इसका करेक्ट आंसर हो जाता है दी आप्षन सही उत्तार है नेक्स्ट कोईशन पर मूब करेंगे, नेक्स्ट कोईशन दिया हुआ है, आपकी स्क्रीन पर 60 नंबर का, बहुत ही इंपोर्टेंट और एक्जाम में हर बार पूछा जाता है, टेबल टेनिस को ओलंपिक खेलों में कब सामिल किया गया, जो टेबल टेनिस है, इसको ओलंपिक कि जो गेम्स हैं, इसमें कब सामिल किया गया, कौन से सन में सामिल किया गया, 1980 मासकों में सामिल किया गया, 1988 सियोल, 1996 अटलांटा या फिर डी आफसन दिया हुआ है, सन 2000 सिड्नी, टेबल टेनिस की बात की जा रही है, तो आंसर आप लोग का होगा, 1988 सियोल से रिलेट करेगा, नेक्स्ट पोजिशन है, टेबल टेनिस में एकल बिस बिजेता को कौन सी ट्रॉफी दी जाती है, इसमें कौन सी ट्रॉफी इसमें प्रवाइड की जाती है, दी जाती है, सेंट Sender, Bride, Wash, Cup divulge, Curie cup, Sztork cup या फिर beton cup Table Tennis में ďकल पुष्ज बिज़ेता को कौन सी trophy provide की जाती है यहाँ पर हो जाता है Sender, Bride, Wash cup से relate करता है Next version पर move करता है, Next version दिया हुआ Table Tennis में एकल महिला विज्ज बिज़ेता को कौन सी trophy provide की जाती इसमें कौन सी ट्राफी को प्रोवाइट किया दिए सीजर्स कप इरान कप जी जी जेस्ट कप या फिर सी ऑप्शन के बाद डी है बैटन कप बहुत आसान कोईशन है सी ऑप्शन इसका सही आंसर है नेक्स्ट कोईशन पर मूब करेंगे टेबल टेनिस में राष्टी अ पुरुष टीम विजेता को कौन सी ट्रॉफी दी जाती आंसर आप लोग को बताना है इसको भी पेट ग्रूप जोइन करना 9621-819209 पर कॉन्टेक्ट रव सकते हैं इसी नंबर पर आप फिजिकल एच्व आप लोग लगाते रहिएगा सही आंसर यहां पर जो हो जाएगा यह परना बेलाओ कप से रिलेट करता है सही आंसर होगा सी आपसर नेक्स्ट कोईशन पर मूब करते हैं नेक्स्ट कोईशन है टेबल टेनिस में राष्टी महिला टीम विजेता को कौन सी ट्रॉफी प्रद प्रदान की जाती है इंदिरा गोल्ड कप सिवाई ट्रॉफी कप बरना बिलाओ कप या फिर जैल अच्मी कप जैल अच्मी कप इसका सही आंसर है नेक्स्ट कोईशन पर मूब करेंगे नेक्स्ट कोईशन है टेबल टेनिस के राष्ट्री पुरुस एकल को कौन सा कप दिया जाता है नार्थ वेल्स कप दिया जाता है अमरत दिवान कप दिया जाता है सुंदरम ट्रॉफी या फिर पीथा पुरम कप इसमें प्रोवाइड किया जाता है बहुत इंपॉर्टेंट कोईशन है इसके पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखे तो यूटूब पर सर्च कीजिएगा फिजिकल एजुकेशन अच्छी तरीके से रिपीट कर सकते हैं रिवीजन कर सकते हैं और प्रैक्टिस सेट्स भी आपके महाँ पर दिये हुए उनको भी आप रिपीट कर सकते हैं इस क्वेशन का आंसर क्या होगा डी आप्शन और जो भी प्रैक्टिस सेट मौन पेश कुछ जी आ फिर जो भी आश्ट्रिय महिला एकल को प्रदान क्या जाता है क्या प्रदमावती का प्रदान क्या जाता है बिलियम ट्रॉफिक कार्विलान कप या फिर त्रामड कोर कप 66 Most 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 important questions सभी लोग answer तुरंत attempt कीजिएगा 6-6 number का right answer आप सभी के पास में 30 seconds से questions का answer attempt करने के लिए D option बहुत से students ने attempt कर दिया है त्रामड कोर कप से relate करता है next question पर move करते है निम्न में से किसका संबंध जो है यहाँ पर table tennis से है अब बताना है आपको सरसट में कौन सा option है जिसमें आप इसके relate करेंगे table tennis से hook, rework, Chinese grip या फिर flatching पताईए चाइनीज grip से relate करेगा क्या सही answer हो जाएगा next question है table tennis में table की उचाई कितनी होती है जो table tennis में table की उचाई की बात करने तो 48 cm होती है 64 cm होती है 76 या फिर 87 68 टेबल की उचाई 76 cm होती है next question पर move करते है table tennis खेल में table की चौनाई कितनी होती है आप बताईएगा बहुत important जो series के questions होते है वो आपको provide कियागे है practice set में क्योंकि यहाँ से question exam में बन सकता है कितना हो जाएगा बी option होगा क्या 1.52 meter next question पर move करते है table tennis में table की लंबाई बताईएगा इसमें table की लंबाई की बात करने तो यह कितनी होगी 2.74 meter हो जाएगा 2.50 meter हो जाएगा 2.90 meter होगा या फिर 2.34 meter है यहाँ पर answer आप लोग attempt कीजिए को जितने भी students spade group से जुड़ना चाहते हैं जुड़ सकते हैं बाकी जो भी अगर आप किसी भी state से belong करते हैं किसी भी vacancy जो भी इस समय आनी है या फिर आई होई हैं अगर आपको कोई भी confusion होता है तो whatsapp भी कर सकते हैं या फिर call भी करके अपना जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं ऑप्षन होगा या फिर ए होगा ए उत्ठा 2.74 नेक्श्ट पैस्ट कोईशन पडाता है किसी नुकी ली वस्त के किनारे द्वारा चोट लगने से उत्त की एक चटी कौन्सी चोट कहलाती यह इनसीजन कहलाती- Conjunition कहलाती है, Evelson या फिर Tendonitis कहलाती है, पताएगा, ये कहलाता, Incision से रिलेट करता है, next question पर we move करते हैं, Incision छोट की गंभीर इस्तित में कौन से अंग छतिगरस्त होते हैं, इसमें कौन से अंग ऐसे हैं, जो छतिगरस्त होते हैं, बहुत ही important हैं, ये सभी अंग हो सब्सक्राइब करते हैं नेक्स्ट कोईशन है कौन सी चोट में किसी नुकीले उपकरण द्वारा मुलायम उत्तक में छेद हो जाता है यह आपको बताना है कैल्सिस कॉंट्यूशन पंक्चर वाउंड या फिर एवल्सन 73 पंक्चर वाउंड से रिलेट करेगा यहां पर सी ऑफसन इसका राइट आंसर है 74 पर मूब करेंगे किस चोट में सीधे प्रकार से मुलायम उत्तक हड़ी से अलग हो जाता है इसमें बताईए का कौन सा हो गया अब्रेसन इसका गलत आंसर हो जाएगा अब्रेसन से रिलेट करेगा बी आप्सन नेक्स्ट कोईशन पर मूब करता है फक्षटार के बार बार घजान दबाव या उप्योग से सक्त हो जाना कौन सी चोट है ये कौन सी चोट से सम्बन दितला लैक रेसन से रिलेटर है हमे टोमर से रिलेटर इस्ट्राबेरी या फिर कैलिसस 75 75 नमर को कैल्सिस से रिलेट करता है next question पर move करेंगे next question दिया हुआ सरीर में आघात लगने से तचा के नीचे रक्त जमा हो जाता है तथा नीला पड़ जाता है यह कौन सी चोट है यह कौन सी चोट से सम्मंधित है 76 बोलिए यह हेमाटोमा से रिलेट करता है next question पर move करता है next question दिया हुआ मान स्पेशी पर आघात लगने से तचा के नीचे रक्त जमा हो जाता है तथा नीला पड़ जाता है यह कौन सी चोट से रिलेट करता है 77 बहुत important question है यह जो 75 के बाद के question दिये गए यहां से question exam में बनता है त्यान रखिए को और बिहार के लिए जो भी तयारी कर रहे है उन लोग थोड़ा सा लेबल आप करकर तयारी करें यह questions जो है थोड़ा सा अप है इस तरीके के questions वहां पर बन सकते हैं प्रैमरी लेबल का exam हुआ था वहां पर 40 number भी लाने बहुत ही कठिन हो गए थे जब minus marking नहीं थी इसलिए तयारी का लेबल आप लोग ऐसा भी न कीजियागा कि आसान questions भी गलत हो जाएं अगर आसान paper बने आसान, tough, toughest सभी question पढ़िएगा D option होगा contusion से relate करता है लिगमेंट, टेंडन, मांसपेसी या फिर D option अस्थी बताईए contusion की बात करते हैं तो इसमें कौन से अंग को चोट लगती है तो यह जो मांसपेसी होता है इसको चोट लगती है next question है मांसपेसी या stiffness या ध्रनता का कारण आपको बताना होता है क्या होता है कमजोर सारीरिक इस्थिती होता है लंबी दोर होता है कर्म वाता वरन में परसिछड या फिर D option अपको सभी 79 तो यह हो जाएगा कर्म वाता वरन में परसिछड उपको चोट सभी से relate करेंगा next question पर move करते है next question है मांस्पेस यह धरता का कारण नहीं है जो मांस्पेस यह धरता है इसका कारण क्या नहीं है लवड की कमी तंग वस्त लैक्टिक अमल जमाओ या फिर वार्मिंग अप question number 80 most important easy question बस question आप लोग के आते हुए गलत होते हैं क्योंकि गलत होने का reason होता है कि आप जो वहां पर confusion होता है वो जल्दबाजी का होता है question number 80 warming up से relate करता है next question पर move करते है 81 टेंडन की खिच जाने से तंतुओं में सूजाना जाती है यह चोट होती है यह जो चोट होती है क्या होती है spread दबाव fracture tendonitis या फिर draft option दियावा hematoma 81 tendonitis से relate करता है next question पर move करता है next question निम में से कौन सी चोट टकने के tendon से संबंदीत है इस में से कौन सी चोट ICDV यह जो टकने के चोट से tendon से संबंदीत है रिलेट करती है पैटल सी tendonitis चोट या फिर tennis elbow Achilles tendonitis या फिर कोई नहीं कौँगा कौन सा option होगा Achilles से relate करेगा next question पर move करता है 83, Achilles की बात करें tendonitis चोट कौन सी गतिविद में लगने की संभावना रहती है most important question सभी लोग देखिए अगा tough question है हाँ जो भी जूड़ना चाहते हैं जूड़ सकते हैं किसी को भी contact करना हो contact करके इसी नमबर पर payment करके join कर सकते हैं UPTGT के लिए के वल 500 का payment करना है physical education के लिए पुराने नए सभी student जबकि आपका बिहार का बैस चला अभी आपका नया बैस शुरू हुआ है आप लोग वहां पर जूड़का तैयारी कर सकते हैं अगर आप UPTGT में जूइन होना चाहते हैं UPTGT जूइन कर सकते हैं अगर आप इकला भी model के लिए preparation करना चाहते हैं तो वहां भी जूइन कर सकते हैं 83 का answer जो हो जाता है यहां पर सही answer से relate करता है athletics में लंबी कूट से related है next question पर move करेंगे next question है एक्चलिस टेंडो निटिस चोट का उपचार है क्या प्राइस थेरिपी है क्या wax बात क्रायो थेरिपी या फिर डाया थर्मी 84 डाया थर्मी से related है next question है निवन में से quadriceps मान स्पेसी से संबंदित चोट कौन सी है इससे संबंदित चोट यह कौन सा option होगा इस पर नहोगा एक्चलिस टेंडो निटिस होगा पैटलिस टेंडो निटिस होगा या फिर बुसाइटिस 85 C option यहाँ पर सही answer होता है next question पर move करते है next question है पैटलिस टेंडिनिटिस चोट का उपचार किया जाता है जो यह चोट है इसका उपचार कैसे किया जाता है क्रायो मसाज जो होता है इसके द्वारा किया जाता है सोना बात अल्टरा सोनिक तरंग है यह फिर D option है वैक्स बात 87 बहुत इंपोर्टेंट प्रस्न है 87 अल्टरा सोनिक तरंग से रिलेट करता है C option इसका राइट आंसर होता है नेक्स्ट वोजिशन है मान स्पेसियों में लैक्टिक अमल जमा होने से उसमें सक्तपन आता है तथा दर्द होने लगता है यह कौन सी चोट होती है यह कौन सी चोट होती 88 का बताईएगा पिछले संडे में आप लोगों को ग्रूप में भी प्रैक्टिस सेट दिया जा चुका है और चैनल पे भी प्रैक्टिस सेट प्रवाइड किया गया था आप लोग उन सभी प्रैक्टिस सेट को देखिएगा और बीच में भी एक प्रैक्टिस सेट आपको आगा है उसको भी रिपीट कीजिए गा आज भी आपके लिए प्रैक्टिस सेट है स्कोरिंग भी साथ में करते रहिए गा बी आपसन इसका साही आंसर है नेक्स्ट वेशन पर मूब करते हैं नेक्स्ट कोईशन है मांस पेसियों पर बार बार घरसन होने या फिर बाहरी आगा से दर्द जलन होती है इस चोट को कहते हैं और इसको क्या बोलते हैं कॉंट्यूशन कहते हैं बुसाइटिस कहते हैं बिश्टर या फिर डी आपसन इस्ट्रेंड 89 इसको बोलते हैं Bucytis यहाँ पर B option इसमें सही answer next question पर move करते है contusion चोट जो है इसमें प्रारंबिक उप्चार दिया जाना चाहिए इसमें प्रारंबिक उप्चार क्या होगा hydrotherapy, cryotherapy, wax bath या फिर infrared question number 90 cryotherapy से related है next question पर move करते है next question है बैरियो नामक को योगिता परिछर में कौन सा टेस्ट नहीं है इसमें कौन सा टेस्ट जो है इससे relate नहीं करता है standing broad jump जो है इससे relate नहीं करता है 60 meter दोर जो होता है वो relate नहीं करता है jigzog, rung या फिर medicine, ball put 91 question number में आप लोगों का जो exact answer हो जाता है यहां पर right answer से relate करता है वो कौन सा होगा 60 meter दोर जो होता है इसका सही answer होता है B option correct answer next question पर move करते है निम्न में से ponderal index द्वारा किसका मापन किया जाता है ponderal index जो है इसके द्वारा किसका मापन किया जाता है मोटापा का मापन किया जाता है इसके दुबले पन या फिर लचकता का मापन करते है 92 बताइए दुबले पन का यहां पर ponderal index जो होता है दुबले पन का मापन किया जाता है ध्यान दखिएगा यहां पर सही answer हो जाएगा next question पर move करेंगे निम्न में से किस सूचकांक में ब्यक्ति के द्रव्यमान और उचाई के संबंध की गड़ना की जाती है पैडोग्राफ इस्टेडियो मीटर ponderal index जा फिर मायोग्राफी 93 क्या होगा ponderal index होता है इसका C option next question पर move करते है 94 बैरो गामक योगिता परिछड में कौन सा मद नहीं है इसमें कौन सा मद ऐसा है जो इससे relate नहीं करता है zigzag run होता है tech jump होता है wall pass होगा या फिस 60 मीटर 60 गजड़ क्या D option आप लोग relate कर जाएंगे क्या 94 number question केवल 125 question का practice set है बहुत important practice set आपके exam के pattern के अनुसार सही answer हो जाएगा यहाँ पर right answer से relate करता है B option next question अनुरूपित ब्यायाम जो है इसका संबंध किससे है अनुरूपित ब्यायाम जो है यह relate करता है tensiometer, spirometer, treadmill या फिर goniometer यह treadmill से relate करता है next question निव्ण मैसे बैरो गामक योगिता परिछण का भाग बताना है plyometric run, zigzag run, panic up या फिर d option सभी 96 यहाँ पर आप लोग उत्तर थोड़ा ध्यान से attempt कीजिए बताईए 96 बहुत important गलत answer यहाँ पर d option zigzag run से relate करता है next question मैं move करते है next question वेमेंट दच्चता परिछड जो है का संबंद किससे है यह किससे relate करेगा 97 नंबर question यह relate कर जाएगा आपका a option से यह उत्तर सही answer है आज जो practice set है या फिर जो भी practice set आप लोग को group में provide के आता है या फिर channel पे भी आप लोग को मिलते रहते हैं तो आपके जो practice set दिये जाते है exam का pattern जो होता है label जो पूछा जाता है उसी के according tough questions भी बनते हैं आसान भी बनते हैं बहुत आसान भी बनते हैं इसलिए हर type के questions आपको मिलते रहते हैं इंडिया ना गामक पर इच्छन से रिलेट करता है C option सही answer हो 9 बचकर 30 मिनट पर आप लोग की life class आती है जिसमें बहुत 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 रहते हैं वहाँ पर revision test आप मानके चलिए होता है इसकार्ट गामक यूगता परिछन से जुड़ा हुआ है यहाँ पर answer कौन सा होगा बाधा दोड होगा, scramble होगा, straddling, chingling होगा या फिर आकरती आठ दोड क्या हो सकता है बाधा दोड से रिलेट करता है आपने के लिए तयार किया गया परिछन आपको बताने कौन सा है और जो भी इस्टुडेंट भिहार की प्रिप्रेशन करने है बाध बेतीन तरीके से आप लोग ग्रूप के अंदर जुड़ का तयारी कर सकते है इसी नमबर पर आप लोग कॉंटेक्ट कर सकते है आपको इसी नमबर पर करना है फोन पर गूगल पर अमेजन पर पेटियम एकॉंट वाट्सप पेमेंट या फिर किसी अनिके मादम से भी आप पेमेंट करके स्क्रीन साट सेंड करके ग्रूप से जॉइन हो सकते हैं यहां पर आंसर की बात करें तो सी आप्शन साई आंसर है नेक्स्ट कोईशन पर मूब करते हैं मलेरिया की बीमारी होने का कारण आसान सा कोईशन है इतने कोईशन में पहला कोईशन आसान है पर जीवी से रिलेट करता है नेक्स वइशन है प्रष्ठ सूल एक प्रकार का विकार है कंधों का माथे का उधर छेतर का या फिर कट छेतर का 102 किसका है यह D option कटी छेतर का है next question पर move करते है सूखा रोग किस vitamin की कमी के कारण होता है जो सूखा रोग है यह कौन सा vitamin होगा D option से relate का है vitamin D होता है यहाँ पर B उत्तर सही answer है next question पर move करेंगे next है प्रत्यच्छ संचरण वाला रोग आपको बताना है 104 में आपका उत्तर कौन सा होगा it's diphtheria, TB या फिर hook warm 104 का answer बताईए बहुत आसान है D option नहीं होगा C उत्तर इसका right answer होता है next question पर move करेंगे इन में से कौन titanus से सुरच्छा प्रदान करता है बहुत important है T, A, B, C M, M, R titanus toxide या फिर humanoid vaccine बोलिए आसान question है titanus toxide से relate करता है यहाँ पर right answer हो जाता है next question है blood sugar के लिए उपयुक्त ब्यायाम बताईएगा blood sugar टहलना से relate करेगा बहुत आसान है यह भी यहाँ पर 101 से आपके जो questions है अब यह समझेएगा आपका जो paper बनता है beach beach में आसान question इसलिए दियाता है कि आप लोग demotivate न होने पाए question number 107 है laprosy होती है यह exam में जो paper मिलता है वो भी ऐसे याता है कहीं पर tough होंगे तो beach में आसान question भी दे दिया आता है laprosy बताना है आपको यह क्यों तो bacteria के द्वारा होता है next question पर move करते है BCG का टीका निम्न में से किस रोग की प्रतिरिच्छा के लिए लगाया जाता है यह कौन से रोग की प्रतिरिच्छा के लिए लगाया जाता है कुकर खासी उसके आने से होता है pancreas, liver, फेफ़रा जा फिर प्लिहा बोलिए 109 और बिल्कुल आज जो आपका live class रहेगा 30 questions या फिर 40 questions जो भी आपको provide किया जाते है select किये गया है बहुत important questions आप लोग class को अब से join कीजिएगा और अपनी जारी जो है इसी तरीके से जारी रखिएगा यह option यहाँ पर relate करता है pancreas से संबंदित ए उत्तर इसका correct answer है next question पर move करते है embobiosis है तो उत्तरदाई जीवार जो होता है किस प्रकार मानो सरीर में प्रविष्ट हो जाता है कौन से प्रकार से मानो सरीर में प्रविष्ट हो जाता है स्वसन के माध्यम से इसपर्स के माध्यम से मुह आमने सामने पढ़ने से या फिर रक्त अंतरण के माध्यम से 110 बदाईए यह क्या होगा मुह आमने सामने पढ़ने से यहाँ पर C option यह जो होता है आपका काली खांसी होने के ज्यादा chances रहते हैं मुह आमने सामने पढ़ने से next question पर move करते है चपटा पाउं को कहा जाता है जो चपटा पाउं है उसको क्या कहा जाता है पेस प्लैनेस कहा जाता है प्लांटर फैसिटिस कहा जाता है मॉर्टर नियूरोमा या फिर मेटा टॉर्स लीजिया बोलते है 111 इसके पहले के questions अगर आपने नहीं देखें तो आप लोग playlist में जाके सभी questions सभी practice देखिएगा revision करते रहिएगा questions का आप लोग उसमें part भी पढ़े हुए हैं वहाँ उसके recording भी आप पढ़ सकते हैं date wise भी complete कर सकते हैं जिस तरीके से आप अपना system बना सकते हैं उस तरीके से तजारी कीजिएगा बस questions को repeat अवस्से करते रहिएगा A option इसका सही answer है next है उंगली की चोट पर लगाई जाने लिए पट्टी का प्रकार आपको बताना है clip पट्टी होता है तिकोनी पट्टी होता द्वी निकेट पट्टी होता है या फिर roller पट्टी होगा D option इसका सही answer से रिलेट करेगा क्या right answer आपको बताना है कि A, B, C या फिर D मैंसे कौन सा उत्तर सही हो जाएगा बहुत important question है 112 यह रोलर पट्टी इसका सही answer होता है right answer से रिलेट करता है next question दिया हुआ chronic चोटो का निम्ण मैं से किसके द्वारा उपचार किया जाता है इसम का उपचार बताना है आपको किसके द्वारा किया जाता है बहुत यह भी important है infrared ray, short wave diver, थी ultra sound diver, जा फिर ultra violet ray के माध्यम से जो किर्णे होती है उनके माध्यम से होता है 113 ultra sound diver इसके रिलेट करता है c option इसका सही answer होता है next question पर move करेंगे चोट का तुरंत उपचार आपको बताना है जल उपचार, बर्फ उपचार, ताप उपचार या फिर बिद्दुत उपचार B option यहाँ पर होगा बर्फ का उपचार से रिलेट करेगा next question पर move करते है next question दिया हुआ है अंगुली की चोट के लिए किस प्रकार के bandage का उप्योग किया जाएगा जो अंगुली की चोट है इसके लिए आपको बताना है बात हिस्सर लेट नहीं करता है next question पर move करेंगे next question है बंद चोट के लिए प्रथम उपचार होना चाहिए यो प्रथम उपचार होना चाहिए बर्फ हुआ फंडे पानी से सेकना हो जाएका गरम पट्टी लगाना दवा लगाना या फिर एक D option दिया हुआ है उपरोक्त सभी A, B, C या फिर D मैंसे कौन सा आंसर सही हो जाता है राइट आंसर होता है 117 question number A option बर्फ हुआ ठंडे पानी से सेकना से रिलेट करेंगा next question पर move करता है next question है सारी रिक उपचार को निम में से किससे संबोधित किया जाता है जो सारी रिक उपचार है इसको निम में से किससे संबोधित किया जाता है किससे संबोधित करता है तो ये फिजियो थेरपी से संबोधित करता है C option इसका सही आंसर होता है next question है पहले से खेल से पहले की 40 प्रतियोगता से 10 गंटे पहले दी जाती ये कितने गंटे पहले दी जाती 8 से 12 गंटे पहले दी जाती 12 से 24 गंटे एक से 3 गंटे या फिर 36 से 48 गंटे सही आंसर आप लोग को बताने है 119 question number का C option next question पर move करेंगे contrast बात में प्रियोग की जाने लिए प्रथम वस्तु क्या है गर्म पानी है गर्म और ठंडा पानी है ठंडा पानी या फिर गुनगुना पानी क्या हो जाएगा यहाँ पर C option ठंडा पानी से रिलेट करेंगा next question दिया हुआ है सूची में उस वस्तु का नाम बताना है यह question आप लोग screenshot ले लीजिएगा बहुत important है और answer आप अगर बात करेंगे घटना चक्र की और अन्य जो बुक्स हैं उसमें अलग अलग दिया हुआ है आयोग के द्वारा भी answer कहीं कहीं पर आपको अलग मिल जाता है इसका answer बताना ह है जिससे बर्रा जो है के कांटे का उपचार किया जाता है जल सोड़े का बाई कारूनेट हाइड्रोजन पर आकसाइड या फिर सिरका क्या होगा डी आप्सन एक्स्ट क्वेशन यह क्वेशन एक्जाम में पूछा जा चुका है निम्ल में से कौन सा सब्द एक घाव नहीं बताता आप्सन आप लोग की स्क्रीन पर है answer attempt कीजिएगा नेक्स्ट क्वेशन पर मूब करेंगे आप किस प्रकार देखेंगे कि एक बेहोस ब्य रहा है या फिर नहीं बहुत इंपोर्टेंट है यह थोड़ा सा answer आपका mismatch भी कर सकता है गूगल के द्वारा बाकी answer जो है आयोक के द्वारा अगर आता है question तो यही आपका सही होगा नेक्स्ट वेशन फुटबॉल ख्राडियों के लगने वाली बर्नल चोट को सामानेता नाम से जाना जाता है कौन से चोट के नाम से जाना जाता है इसको बर्साइटिस के नाम से जानता है इस्टेन इस्टिंगर या फिर कैंप 124 124 बर्साइटिस के नाम से जाना जाता है यह option इसमें सही answer होता है next question पर move करते है मालिस की affiliation technique की आपको बताना है कि सही answer किस option से relate करेगा सहलाना हस्त कॉसल बिधी दबाव हस्त कॉसल बिधी थप धपाना हस्त कॉसल बिधी या फिर जख जोड़ना हस्त कॉसल बिधी बहुत important question है आप लोग जल्दी से answer attempt कर दीजिएगा right answer कॉन सा होगा और जिसको भी group join करना है बिहार का बैच भी आप लोग का चला UP का बैच भी चला इकला में model school का बैच भी रन हो रहा है जिसमें आपको जुड़ना है जिसमें दो पेपर से उसके लिए आप लोग payment कर सकते हैं बिहार का जो आपको payment रहेगा 800 अभी है आप लोग इतना payment करके जुड़ सकते हैं अगर किसी भी प्रकार का कोई भी confusion होता है पुराने students है नए students सबी लोग जुड़ सकते हैं बस तयारी कीजिएगा तयारी अच्छी तरीके से कीजिएगा लोगी competition आपको पता है कि किस label का है आपको लगता है कि कोई पढ़ा नहीं रहा लेकिन उस time पे बहुत सच्टूडेंट ऐसे हैं जो पढ़ाई से लगाता जुड़े हैं क्योंकि यह option इसका right answer होता है बिलकुल सही answer है तो यह थे आज के कुछ most important 125 questions practice set से related वीडियो पसना आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आई कर प्रस कर दीजिए को कि most से most important questions के सिरीज आप सब लोगों को चैनल पर provide किया जाता है अपनी scoring करके अबस ने बताईया कि जो आज का practice set आपको provide किया गया इसमें आपके 125 में से इमानदारी के साथ में कितने questions सही हुए हैं आप लोग इससे देखियागा कि आपका आने वारे जो exam से उसमें आपकी इस तरीके से score कर सकते हैं तो आप ल लोग अपना चैनल सब्सक्राइब करने साथ में जो भी आपके physical question के चितने भी साती है सभी के साथ में चैनल को share भी कर दें तो मिलते हैं नए वीडियो में नए questions के साथ में तब तक के लिए पढ़ते रहिएगा मेहनत करते रहिएगा सफलता आप सभी लोगों को अवस्ति प्राप्त होगी